दोस्तों, बांग्लादेश की ओर से भारत को एक बड़ी ही हास्यास्पद सी धमकी दी जा रही है। जी हाँ दोस्तों, बात हो रही है यहाँ पे sheikh hasina जी के एक्सट्रेडिशन को लेकर। बांग्लादेश ने भारत को कह दिया है sheikh hasina जी को तो लौटाना पड़ेगा, नहीं लौटाएंगे तो हम कोई कार्रवाई करने वाले हैं। किसकी बात हो रही है आपको बताऊंगा, पर यहाँ पे दोस्तों इस न्यूज में बहुत कुछ, बहुत सारी बातों पर चर्चा करेंगे। पहली बात है, क्या भारत sheikh hasina जी के एक्सट्रेडिशन को मना कर सकता है? अगर मना कर सकता है तो क्या लीगल ग्राउंड्स का हम हवाला दे सकते हैं? क्योंकि देखिए मना तो करना ही है, लेकिन कुछ कारण तो फंडामेंटली बनाना पड़ेगा ना, क्योंकि बांग्लादेश का कहना है कि जो india bangladesh extradition ट्रीटी है उसको 2016 में sheikh hasina जी ने ही अमेंड करके लीनिएंट कर दिया था कि कोई यहाँ पे एविडेंस की आवश्यकता नहीं है, यदि वारंट इशू हो गया तो एक्सट्रेडिशन करना पड़ेगा। तो यहां पर सवाल उठता है, sheikh hasina जी के खिलाफ वारंट तो आ चुका है और उन्हीं के द्वारा ड्राफ्टेड ये एक्सट्रेडिशन ट्रीटी है, तो क्या भारत sheikh hasina जी को लौटा देगा? क्योंकि बांग्लादेश से धमकी तो आ चुकी है। क्या बात हो रही है दोस्तों, आप देख सकते हैं न्यूज में बहुत ही ज्यादा कवर किया जा रहा है। जब से बांग्लादेश के ट्रिब्यूनल ने sheikh hasina जी के खिलाफ अरेस्ट वारंट इशू कर दिया है, एक महीने का नोटिस दे दिया है कि उनको हाजिर करना है, तब से बांग्लादेश के जो लॉ एडवाइजर है, बेसिकली एक्टिंग लॉ मिनिस्टर है, वही कुछ धमकी दिए हैं भारत को। क्या बात हो रही है दोस्तों, 18 अक्टूबर की यह बात है। बांग्लादेश के इंटरिम गवर्नमेंट ने भारत को जब धमकी दी, लॉ एडवाइजर आसिफ नजरुल ने क्या कहा इन्होंने, तो इन्होंने कह दिया कि देखिए एक्सट्रेडिशन ट्रीटी का हवाला देते हुए कहा इंडिया को तो इसे फॉलो करना ही पड़ेगा। यदि इंडिया एक्सट्रेडिशन करने से मना करता है sheikh hasina जी का, तो बांग्लादेश कड़ी निंदा करेगा। जी हाँ दोस्तों, यही धमकी है। They will do, they will launch a strong protest, यही धमकी है। क्या करने वाले हैं? कड़ी निंदा करने वाले हैं। बेसिकली इन शॉर्ट वो कहना चाह रहे हैं कि उनका जो पूरा का पूरा ग्लोबल पावर ब्रोकर्स के साथ जो mohammed yunus जी का डील लगा हुआ है, उसके साथ वो स्ट्रिंग पुलिंग करेंगे, प्रयास करेंगे भारत के ऊपर दबाव बनाया जाए। दरअसल दोस्तों आपको बताना चाहूंगा, सितंबर की बात है, जब से ही नाजरुल जो कि बांग्लादेश के लॉ मंत्री हैं, एक्टिंग लॉ मिनिस्टर या एडवाइजर कह लीजिए, उन्होंने तभी से ये हंगामा कर रखा है कि sheikh hasina जी को भारत को लौटाना पड़ेगा, एक्सट्रेडिशन ट्रीटी के अंतर्गत बांग्लादेश डिमांड करने वाला है। उन्होंने तभी कह दिया था एक बार ट्रायल प्रोसेस शुरू हो गया तो हम भारत के सामने sheikh hasina जी को वापस लौटाने की मांग करने वाले हैं। दोस्तों यहाँ पे foreign affairs adviser, basically acting foreign minister Mohammad Touhid Hossain ने भी कहा, ढाका ट्रिब्यून को अपने इंटरव्यू में कहा है कि जो इंटरिम गवर्नमेंट है वो सारे कदम उठाएगी जिसके द्वारा फॉर्मर bangladesh PM sheikh hasina को वापस लाया जाए। और इंटरनेशनल क्राइम ट्रिब्यूनल ने भी तो अब अरेस्ट वारंट इशू कर दिया है और इनके ही खिलाफ नहीं, sheikh hasina जी के साथ साथ इनके जो टॉप मिनिस्टर्स थे उनके भी खिलाफ। यहाँ पे दोस्तों इंटरनेशनल क्राइम ट्रिब्यूनल ऐसा नहीं कोई न्यूट्रल ट्रिब्यूनल है, बेसिकली उन्हीं के लोग बैठाए गए हैं जिसका पर्पस ही बड़ा सिंपल था कि विच हंटिंग की जाए और sheikh hasina जी और उनकी जितने भी पॉलिटिकल पार्टी में जो भी मंत्री थे सभी को हंट डाउन किया जाए। तो उसी के अंतर्गत उन्होंने यूनुस सरकार को डायरेक्ट किया है इंटरनेशनल क्राइम ट्रिब्यूनल ने कि sheikh hasina जी को अरेस्ट किया जाए कोर्ट और अरेस्ट किया जाए और कोर्ट के सामने नवंबर 18 करीबन एक महीने का समय दिया और कहा इनको हाजिर किया जाए। मतलब बड़ा क्लियर है, एक्सट्रेडिशन का डिमांड आने वाला है। बांग्लादेश बस हिम्मत जुटा रहा है, करना तो है। फिलहाल तो भारत जिस प्रकार से यूएस, कनाडा सबको एक लाइन से सीधा करके रखा है, तो बांग्लादेश फिलहाल केवल हिम्मत जुटाने के ही कार्य में है। तो यहां पर सवाल उठता है, जब बांग्लादेश एक्सट्रेडिशन की डिमांड करेगा तो क्या इंडिया उसे मना कर सकता है? दरअसल दोस्तों हुआ यूं था, भारत और बांग्लादेश के बीच में sheikh hasina जी के ही अंतर्गत जो इंडिया बांग्लादेश एक्सट्रेडिशन ट्रीटी था उसको 2016 में अमेंड किया गया था, जिसके अंतर्गत जो थ्रेशोल्ड था एक्सट्रेडिशन करने के लिए वो कम कर दिया गया था। पहले क्या था, एविडेंस पेश करना पड़ता था, उसके बाद डिसाइड किया जाता था कि क्या इंडिया इस व्यक्ति को बांग्लादेश भेजे या बांग्लादेश इस गुनहगार को भारत भेजे। 2016 के अमेंडमेंट के बाद एविडेंस वगैरह की डिमांड नहीं थी, सिंपल था, यदि एक कॉम्पिटेंट कोर्ट ने अरेस्ट वारंट इशू कर दिया तो सामने वाली पार्टी भेज देगी। यानी यदि sheikh hasina जी की बात करें तो उनके खिलाफ तो अरेस्ट वारंट आ चुका है, तो भारत क्या करना होगा, भारत को भेजना होगा। यही कहना है बांग्लादेश का भी, वो भी यही कहने कि देखिए अगर interim government of Bangladesh formally request करती है sheikh hasina जी का एक्सट्रेडिशन तो इंडिया इज लीगली बाउंड, यही कहना है, लौटाना तो पड़ेगा, भेजना तो पड़ेगा। लेकिन दोस्तों यहां पे कुछ ग्राउंड्स आपको मैं बताऊंगा। देखिए सबसे पहले तो क्या है, सारे ही extradition treaty duality of crime पर बेस्ड होते हैं, उसी पर आधारित होते हैं। डुअलिटी ऑफ क्राइम का मतलब होता है कि जिस क्राइम के लिए बांग्लादेश में चार्ज किया जा रहा है वो भारत में भी एक क्रिमिनल ऑफेंस होना चाहिए। तो क्लियरली बांग्लादेश में sheikh hasina जी के ऊपर अलग-अलग चार्ज लग रहे हैं, जिसमें अगर आप देखें तो आर्सनिक, मर्डर और ये सारी चीजें के चार्ज, चार्ज लगाए जा रहे हैं। तो क्लियरली भारत में भी ये तो एक क्रिमिनल ऑफेंस है, तो डुअलिटी ऑफ क्राइम तो बराबर बैठ रहा है। लेकिन मत भूलिए ये एक्सट्रेडिशन ट्रीटी sheikh hasina जी ने ही बैठ के ड्राफ्ट किया है, तो ड्राफ्ट किया है तो अपने लिए इंतजाम तो किया होगा, क्योंकि बांग्लादेश में जो हो रहा है कोई अनएक्सपेक्टेड तो नहीं था, सभी ने सोचा तो जरूर होगा एक दिन ऐसा होगा, तो इंतजाम तो किया होगा ना, इंतजाम किया है जिसके द्वारा Bharat can easily refuse, Bharat कह सकता है बांग्लादेश को कि इल्ले नहीं लौटाने वाले आपको हम sheikh hasina जी। दोस्तों, दो आर्टिकल डाले गए हैं इंडिया बांग्लादेश एक्सट्रेडिशन ट्रीटी में, एक है आर्टिकल 6, दूसरा है आर्टिकल 8। आर्टिकल 6 साफ-साफ कहता है कि यदि कोई एक्सट्रेडिशन की मांग पॉलिटिकल ऑफेंस के लिए की जा रही है तो सामने वाली पार्टी एक्सट्रेडिशन से मना कर सकती है। रिफ्यूजल ऑफ एक्सट्रेडिशन ये एक्सेप्शन डाला गया है। और इस केस में क्लियरली sheikh hasina जी को जिस प्रकार से प्रताड़ित किया जा रहा है, ये तो एक पॉलिटिकल ऑफेंस है, तो क्लियरली इंडिया एक्सट्रेडिशन से मना कर सकता है। दूसरा है दोस्तों आर्टिकल 8। आर्टिकल 8 कहता है यदि कोई एक्यूजिशन यानी कि जो चार्ज लगाया जा रहा है यदि गुड फेथ में नहीं लगाया जा रहा है तो भी मना कर सकते हैं। इस केस में भी अगर आप देखें तो ये कौन सा ट्रिब्यूनल बैठाया गया है, इंटरनेशनल क्राइम ट्रिब्यूनल, उसने जो चार्ज लगाया है हम क्लियरली कह सकते हैं गुड फेथ में नहीं है, ये बायस ट्रिब्यूनल है और इसलिए वी कैन इजीली से ना हम तो नहीं भेजेंगे क्योंकि गुड फेथ में चार्ज नहीं लगाया गया है। इसके सिवा यदि कोई चार्ज मिलिट्री ऑफेंस के लिए लगाया गया है या फिर मिलिट्री ट्रिब्यूनल के द्वारा किया जा रहा है तो भी sheikh hasina जी ने ऑलरेडी एक्सेप्शन डलवा के रखा था क्योंकि वो ये फोरसी कर पा रही थी। क्योंकि अगर आप देखें तो ये क्रिमिनल लॉ में अगर रिकॉग्नाइज नहीं भी है तो भी पॉलिटिकल ऑफेंस के लिए मना कर सकते हैं क्लियरली, या फिर कोई चार्ज गुड फेथ में नहीं है तो भी हम मना कर सकते हैं। तो बड़ा मैन्यूवरिंग के लिए भारत के पास ग्राउंड है, तो हम आर्टिकल 6 आर्टिकल 8 का इजीली हवाला दे सकते हैं। खैर, बांग्लादेश को एक चीज करने से तो हम रोक नहीं सकते, वो क्या है? आलोचना, भत्सना, निंदा, कड़ी निंदा। आप ये सारी चीजें अवश्य कर सकते हैं और इसके लिए तो हम भी रोक नहीं पाएंगे। और आपको लगता है कि ये धमकी है कि भारत को आप धमकी देंगे आलोचना की, भत्सना की, निंदा की, कड़ी निंदा की, तो वो आप धमकी अवश्य दे सकते हैं। मुझे नहीं लगता हमारी सरकार के कान में जूं भी इससे रेंगने वाला है। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर करना ना भूलें। बाकी Unacademy सिविल सर्विसेज चैंपियनशिप है आपके लिए, हम 20 अक्टूबर को लाए हैं, सुबह 11 बजे, शाम को 5 बजे, जरूर जुड़िए। दोस्तों कल की बात हो रही है यहाँ पे, तो अवश्य आप जुड़ जाएं। उम्मीद करता हूं आप लोग इससे जुड़े भी होंगे आज शाम के 5 बजे, जब तक ये देख रहे होंगे दे भी रहे होंगे। बाकी दोस्तों आपके लिए याद रखिएगा 23 अक्टूबर तक हमारा ऑफर है, जिसके बाद ये ऑफर चला जाएगा। दोस्तों 24,999 रुपए में आपको हम यूपीएससी सीएसई का Subscription दे रहे हैं, तो अवश्य जुड़िए क्योंकि इस कीमत पे आपको जो देखना है आप वो देख सकते हैं। यूपीएससी सीएसई के लिए हिंदी में देखिए, इंग्लिश में देखिए, इंग्लिश में देखिए, 2026 के बैच में, 25 के बैच में, 27 के बैच में जो एनरोल करना है आप वो कर सकते हैं। आपको इतना ही नहीं, 24,999 रुपए में 12 महीने का आपको मिलना था, लेकिन आपको हम 3 महीना एक्स्ट्रा दे रहे हैं। वैसे ही यदि आप 18 महीने का लेंगे तो आपको हम 4 महीना एक्स्ट्रा दे रहे हैं केवल 29,999 रुपए में।
आप जरूर जुड़िए। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके लिए हम आरंभ बैच लाए हैं, केवल एक क्लास प्रतिदिन होने वाला है जिसके द्वारा आपकी पूरी तैयारी बड़े ही डिटेल तरीके से होगी। इसके सिवा आगाज बैच है जिसमें अर्ली एनसीईआरटी पे फोकस करके आपका फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग किया जाएगा। इसके सिवा रिपीटर्स बैच है, जो एडवांस प्रिपरेशन करना चाह रहे हैं उनके लिए हम लेकर के आए हैं। मेंस क्यूईपी प्रोग्राम का एक्सेस है, स्पेशल फोकस आंसर राइटिंग पे है, यूपीएससी प्रीलिम्स पर फोकस तो रहने ही वाला है, तो मेक श्योर आप इसका हिस्सा बने। इसके सिवा current affairs के लिए मेरा कोर्स चल रहा है जिसमें हफ्ते भर का current affairs हम बस दो दिन में कवर करते हैं। फिर क्या प्रीलिम्स क्या मेंस, आप निश्चिंत होकर जुड़ सकते हैं और पूर्ण रूप से आश्वस्त होकर अपने current affairs को लेकर आप मजबूत तैयारी कर सकते हैं। यहाँ पर अवश्य जुड़े, यूज दी कोड के सी वन जीरो, नीचे दिया गया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, पिन कमेंट में लिंक है, अवश्य जुड़िए, इसका फायदा आप अवश्य उठाएं।